Homies welcome back to channel इस चैट vyuk और आज हम एक ऐसे एनिमे के बारे में बात करने वाले हैं जिसको लोग बोलते हैं पीक, क्योंकि वो है पीक। हम बात करने वाले वन पीस के बारे में, और जो वन पीस फैंस हैं उनको 2023 के अंदर तीन बड़े मूवमेंट्स का बहुत वेट था, जिनमें से दो तो हो चुके हैं। Number one Sanji versus queen, ये नकली है, ठीक है, देखो बीच में छह दिख रहा है ना, ये नकली है, कॉस्प्ले के लिए यूज करता हूँ इसको मैं। सेकंड zoro vs king, जो भाई मुझे पता नहीं टोई एनिमेशन में किसको गुस्सा आ रखा है कि एनिमेशन लेवल नेक्स्ट लेवल लेके जाना ही है। जब डीमन स्लेयर मार्केट के अंदर आया था तब हर कोई उसके बारे में बात कर रहा था कि इसने एनिमेशन को नेक्स्ट लेवल पहुंचा दिया है, और अब अब वन पीस is like तुम चुप रहो बेटा, हम तुम्हारे पापा हैं अभी। देखो डीमन स्लेयर के एनिमेशन काफी अच्छे हैं, बहुत अट्रैक्टिव हैं, एज ए एनिमे बिगिनर के लिए बहुत अच्छे हैं, पर इस टाइम करंटली जो वन पीस के वानों के अंदर एनिमेशन चल रहे हैं ना, उनका मैच नहीं है। Sorry if you don't know, जो वन पीस का एनिमेशन स्टूडियो है वो टू एनिमेशन ही है जिसने हमारे गोट गोकू मतलब ड्रैगन बॉल को भी एनिमेट करा है। चलो ये सब ठीक है, पर आज हम बात करने वाले हैं एपिसोड 1062 के बारे में। भाई जिसको देखने के बाद मैं तुम्हें क्या बोलूं, घूस बम्स। मैं हूं एक मांगा रीडर, मैं मांगा में स्पॉइलर रीडर हूं, ठीक है। मैं ट्विटर के ऊपर स्पॉयलर्स फॉलो करता हूं वन पीस के। मैंने जैसे ही बोला था कि वन पीस फैंस तीन मूवमेंट का वेट कर रहे हैं, सांजी हो गया, जोरो हो गया, और सॉरी एक जो बचा वो तुम्हें पता है कौन है हमारा, हाँ उसका मूवमेंट तुम्हें पता है कौन सा मूवमेंट, जुलाई अगस्त के अंदर वो आ जाएगा। जब लूफी का वो मूवमेंट आएगा मैं तभी वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि उस बारे में बात करनी है। पर आज इस बंदे के बारे में बात करते हैं और वांटेड पोस्टर मेरे लौंडे का। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे कैरेक्टर के बारे में जो पहले पायरेट हंटर था और अब वो बन चुका है the definition, the real definition of word loyalty. मैं अपनी डिक्शनरी के अंदर लॉयल्टी को काट के उसके ऊपर लिखने वाला हूँ जोरो। देखो एक बात जोरो तक प्रूव कर चुका है कि अगर लूफी के साथ जोरो खड़ा है और तुमने लूफी को हर्ट करने का सोचा तो तुम गए, तुम कुछ भी हो, तुम कोई भी हो, तुम गए। एक ऐसा एम्पायर जिसकी बॉडी इतनी स्ट्रॉन्ग है कि उसे कितना ब्लेड मार लो उसकी बॉडी पे कट आने ही नहीं वाले। सिर्फ एक लेजेंडरी बंदा यूनो कौन, उसने ही उसकी बॉडी पे एक मार्क छोड़ा था। और सेकंड बंदा कौन है, वो है जोरो, जिसने उस बंदे की मतलब काइडो की बॉडी पे मार्क छोड़ा हुआ है। वैसे सीरियसली इतने सालों बाद जाके आशुरा मोड देखने को मिला था, मैं बड़ा खुश हुआ था। जोरो की तारीफ मैं बहुत कर सकता हूँ, पर बात करते हैं 1062 के बारे में। सबसे पहले एनिमेशन, मैं क्या बोलूं, तुम मेरा रिएक्शन देख लेना। ऑल्दो मेरे को पहले से पता था कि फाइट में कौन जीतेगा क्या होगा, बट वो काफी टाइम पहले मैंने पढ़ा था, मैंने वापस सब कुछ देखा और एग्जैक्टली मांगा फॉलो नहीं होती, कुछ कुछ जगह एनिमेशन अलग होते हैं। मैं बहुत भाई यस, एपिसोड 1062 के अंदर मेन जो हाईलाइट है वो हमारे किंग और जोरो की फाइट ही है। और इस एपिसोड के अंदर जो पेसिंग रही है ना वो मतलब बहुत सेक्सी। किंग का फेस रिवील हो गया, उसके पास के बारे में पता लग गया, उसकी रेस पता लग गई, फाइट भी एंड हो गई। क्या चाहिए और तुम्हें एपिसोड के अंदर? शुरू करते हैं एपिसोड 1062 का breakdown. Zoro versus king. भाई यहाँ लूफी पिटे ही जा रहा है। एपिसोड के शुरू में किंग और जोरो की फाइट हो रही होती है, थोड़ा इनका एक्शन आता है और थोड़ा आगे जाके जोरो किंग का मास्क कट कर देता है और जोरो को किंग की कुछ वीकनेस ही पता लग जाती है। तो किंग के पीछे फायर है, अगर वो कम होती है तो किंग की स्पीड बढ़ जाती है, पर किंग का डिफेंस कम हो जाता है, मतलब वीक हो जाता है डिफेंस। पर किंग का मास्क उतर चुका है और मास्क के पीछे किसका मुखड़ा है? किंग का description with his face is too badass.
काट दिया mask. Black wings, white hairs, brown skin, एक ऐसा इंसान जिसके बारे में बस इंफॉर्मेशन देने से तुम्हें गवर्नमेंट हंड्रेड मिलियन बेरीज देने वाली है। तभी किंग अपना पूरा मास्क उतारता है और भाई this look so bad ass, मतलब मांगे के अंदर बहुत अच्छा लग रहा था पर एनिमेशन के अंदर और अच्छा लग रहा है मुझे तो किंग। आ भाई ज़ोरो ही बोलता है कि तू कौन सी ट्राइब से बिलोंग करता है कि तेरी बस इंफॉर्मेशन देने से गवर्नमेंट हंड्रेड मिलियन बेरीज देने वाली है। और फिर किंग सबसे लेम एस आंसर देता है कि तू पूछ क्यों रहा है, तू तो मरने वाला है। भाई हर एक विलन यही आंसर देता है और एंड में विलन ही मरता है। किंग और ज़ोरो की फाइट शुरू होती है और ये भी टॉप फ्लोर में छत पे लड़ रहे हैं जहाँ पे हमारा लूफी लड़ रहा था काइडो से। भाई ये किंग कैसे लड़ रहा है, कुछ भी कर रहा है किंग। इनके काफी अच्छे मूवमेंट होते हैं पर ज़ोरो नोटिस करता है कि एनमा ज़ोरो की एनर्जी खाया जा रही है और ज़ोरो समझ आता है कि मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं है, मुझे जल्दी फिनिश करना पड़ेगा इसको। अबे ये एनमा सारी ज़ोरो को मार डालेगी। पता है सांजी और क्वीन से ज्यादा ये फाइट इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पे इन दोनों क्रू के, मतलब काइडो का जो पूरा क्रू है और जो लूफी का पूरा क्रू है, उसके दो स्ट्रॉन्गेस्ट लोग लड़ रहे हैं अपने अपने कैप्टन के लिए, उसको पायरेट किंग बनाने के लिए। किंग लड़ रहा है क्योंकि वो चाहता है काइडो पायरेट किंग बने और तुम्हें पता है ज़ोरो क्यों लड़ रहा है, ताकि वो हमारे लूफी को पायरेट किंग बनाए। इनका एक्शन फिर शुरू होता है और ज़ोरो बोलता है king of hell three sword style. भाई मैं चेयर से उठ गया, मेरा मार ज़ोरो मार, किंग ऑफ हेल ओके सांतोर्यू एनिमेशन। इनकी यहाँ बहुत बढ़िया फाइट है और देखो ये हारने जीतने के लिए फाइट नहीं कर रहे हैं, ये फाइट कर रहे हैं अपनी जान दाव पे लगा के। I don't know about King but Zoro तो हाँ, ज़ोरो लिटरली इंजेक्शन से लेके उठा है और ज़ोरो को पता है इसके बाद ज़ोरो के ऊपर जो बॉडी पेन है उसका double amount of body pain होने वाला है ज़ोरो को। तो ज़ोरो तो भाई लिटरली ऐसा ही है कि साला मैं मर जाऊं पर ये बंदा, ये बंदा पायरेट किंग बनेगा। इसके बाद हम देखते हैं हमारे किंग का थोड़ा फ्लैशबैक कि हाउ वो काइडो से मिला था और वो काइडो के लिए इतना डेडिकेटेडली क्यों लड़ रहा है, अपनी लाइफ दाव पे क्यों लगा रहा है। अब यहाँ इसका पास्ट, इसका पास्ट हम यंग काइडो और टीन किंग को देखते हैं। तो मतलब वन पीस के अंदर कुछ अच्छे पायरेट है, कुछ बेकार पायरेट हैं, बट एक ऑर्गेनाइजेशन ऐसी है जो हमेशा टट्टी है, वो है मरीन्स। इनके एक्सपेरिमेंट ना सबसे बेकार है, और उसी मारो से बेकार है इनके एक्सपेरिमेंट। ये लोग शायद काइडो भी एक्सपेरिमेंट कर रहे होंगे, काइडो उनकी माँ बहनें कर देता है और वहां से निकल रहा होता है, तभी वो देख लेता है काइडो किंग को देखते समझ आता है कि किस रेस से बिलोंग करता है। आ young Kaido, you are a Lunarian. If you guys don't know, हमारा जो किंग है वो लास्ट लुनारियन बचा है और ये लोग पहले गॉड हुआ करते थे और फिर आगे ना मटके लगा के वो सारे सेलेस्टियल ड्रैगन उन्होंने इनको हटा दिया, ऑलमोस्ट उनको मार ही दिया और लास्ट सर्वाइवर हमारा किंग बचा था। काइडो किंग को तो ऐसे बचा लेता है पर किंग बोलता है कि जैसा ये लोग मुझे ट्रीट कर रहा है तू मुझे ऐसा ट्रीट करने वाला है। और काइडो बोलता है कि मैं खुद से एक पायरेट ग्रुप बनाने वाला हूँ, तो ज्वाइन करेगा मेरे को। और हमें किंग का यहाँ पे रियल नेम भी पता लगता है जो कि है एल्बर्ट। बट काइडो बोलता है कि तू ऐसे एल्बर्ट नहीं है, तू ऐसे है किंग। और ऐसे काइडो मिलता है अपने फर्स्ट क्रूमेट से और बोलता है कि मैं तो कभी सेल आउट नहीं करूंगा, तू होगा मेरा राइट हैंड मैन। और हमारा टीन किंग देखे खुश तो होता है कि यार कोई तो है चलो जिसने मुझे एक्सेप्ट करा है। ये सब किंग को याद आता है किंग वर्सेस ज़ोरो की फाइट के अंदर, और तभी किंग बोलता है कि there can be only one king और अटैक करता है ज़ोरो के ऊपर, जो कि बहुत बैडएस लाइन है। किंग और ज़ोरो की जो है बैटल होती है भाई, बैटल एक तरफ, एनिमेशन एक तरफ, लिटरली एक तरफ। मुझे लिटरली लग रहा है कि टोई एनिमेशन में जो एनिमेटर है ना उनको टॉर्चर करा जा रहा है कि साड़ो इससे भी नेक्स्ट लेवल बनाओ तुम एनिमेशन।
एनिमेशन हर हफ़्ते के अंदर एपिसोड आ रहा है और हर हफ़्ते के अंदर इतने बैड एस एनिमेशन कैसे? किंग जोरो के आसपास इतनी तेज घूम रहा होता है कि हमें दिख नहीं रहा होता, पर जोरो बोलता है कि ये बहुत तेज घूम रहा है मतलब इस टाइम इसे कट कर सकता हूँ। अगर तुम सोच रहे हो कि कैसे, तो मैंने तुम्हें जैसे बताया था कि जोरो ने बताया कि जब किंग बहुत तेज घूमता है तब उसकी डिफेंस वीक हो जाता है और जोरो इसी का एडवांटेज लेता है और किंग का बीच में कट कर देता है। मतलब एग्जैक्टली दो बार में डिवाइड नहीं करता, पर उसे मार्क मार देता है बिल्कुल बीच में। काट दिया। किंग और जोरो की इतनी बढ़िया यहाँ पे एक्शन देखने को मिल रहा है, पर मैं ऐसे नोटिस कर रहा हूँ कि किंग थोड़ा बहुत पीछे हो रहा है, पर जोरो नहीं भाई, वो पीछे नहीं धकेला जा रहा है। और फिर दोनों प्रिपेयर करते हैं अपने फाइनल अटैक के लिए, जो मैं तुम्हें साफ़ बोलने वाला हूँ, इस टाइम तो एनिमेटर पागल हो चुके हैं। किंग अपना फाइनल अटैक प्रिपेयर करता है imperial flaming wings. King final attack. जो अटैक इतना बड़े लेवल पे हो, मतलब इतना मास डिस्ट्रक्शन हो सकता है इस अटैक से, बट उसके सामने जोरो है। जोरो लिटरली उसका हर एक अटैक काट का आगे बढ़ रहा है भाई। जोरो के अंदर किसी ने स्टीरोइड डाल दिया है कि तुझे रुकना नहीं है, जाके मार गया किंग को। जोरो भी अपना फाइनल अटैक प्रिपेयर करता है, the king of hell three sword serpent. मेरे को समझ भी नहीं आ रहा मैं इसको कैसे एक्सप्रेस करूं। ये दो कैरेक्टर हैं इस टाइम इस आइलैंड के ऊपर सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर। बिग मॉम को एक सेकंड के लिए साइड में कर दो, ठीक है। इनका जो फाइनल क्लैश होता है, ओ भाई क्या मूवमेंट है भाई। और हमारा किंग, जिसका जोरो ने एक पंख काट दिया, उसकी स्वॉर्ड काट दी और उसके चेस्ट पे एक बहुत बड़ा मार्क दे दिया। एक पंख काट दिया तो काट दिया भाई, काट दिया इसको तो। और इस टाइम किंग को जो मेमोरी याद आती है, मतलब वो मेमोरी ना, वो वर्ड सुनने के लिए हर वन पीस फ़ैन वेट करता है कि कब पता लगे मैं इस बंदे के बारे में, जो कि है जॉय बॉय। एक तो जॉय बॉय, ओडा सर ने जो हाइप बना रखी है ना जॉय बॉय को लेके, किंग को लगता है कि काइडो जॉय बॉय है। देखो मैं हूं एक मांगा रीडर, ठीक है, मैं मांगा के भी स्पॉइलर देखता हूं, पढ़ता हूं, सो मुझे पता है बहुत कुछ, पर मैं तुम्हें स्पॉइल नहीं करने वाला। किंग के मूवमेंट के बाद हम देखते हैं जोरो का मूवमेंट। उसे सब कुछ याद आता है कि उन्हें कैसे शुरू करा था, कैसे वो मी हॉक से आ रहा था और उसने तब क्या बोला था लूफी को कि आज के बाद मैं कभी भी नहीं हारूंगा, जो कि उन्हें प्रूफ करा है। ओए जोरो के मूवमेंट यार, जोरो जब पहली और आखिरी बार हारा था वो मूवमेंट, फिर जो एनिमेशन और जो जोरो बोलता है I shall become the king of hell. ओ भाई, ओ क्या मैं क्या भाई, ये एनिमेशन, ये मूवमेंट पीक। इस एपिसोड के लास्ट मोमेंट में हम देखते हैं कि नीचे गिर रहा है और जोरो आता है बहुत बैड मोमेंट के साथ और लिखा आता है battle between Zoro and King is over and the winner is Roronoa Zoro. भाई एपिक। मैं वन पीस काफी टाइम से देख रहा हूँ, बट जो मैंने इसमें एंडिंग देखी ना, वो मैंने शायद आज तक कभी नहीं देखी। मुझे पता नहीं वानो के अंदर ऐसा पहले कभी हुआ है नहीं हुआ है, पर उससे पहले ऐसा कभी नहीं देखा मैंने। टू बी कंटिन्यूड जब लिखा आता था पीछे बस एक ब्लैक बैकग्राउंड होता है, पर आज उसके पीछे जेड बना हुआ है। भाई बहुत सेक्सी लगा मुझे एंडिंग ऐसी। ये एंडिंग है, मुझे नहीं पता सांजे वर्सेस क्वीन के अंदर भी ऐसा कुछ सांजे लिखा आया था नहीं आया था, मैंने वो नहीं देखा था, बट हाँ मेरा फेवरेट कैरेक्टर जोरो है, उसमें लिखा है I am happy. तो मैं ये वाली वीडियो इतनी थी, thanks for watching and I hope enjoyed. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और वन पीस के ऊपर जो मैं अगला एपिसोड कवर करूंगा वो होगा जब वो बंदा उठेगा वापस से और एक नई फॉर्म लेके आएगा, मतलब वो वो बंदा, वो लड़की नहीं। तुम्हें पता है मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। तो मैं thanks for watching and I hope enjoyed it. मैंने दोबारा बोल दिया बात। Bye bye.